चलो हाँ किसका उचानन चाहिए है पहले स्लोक का पहले चंद का भाश्वन मौलि मनि प्रभाप्रभिशरोत तुंगोत मांगानता तुंगोत मांगान नतान एक न को अंगा के साथ और एक इसके साथ चलो वे पूरा चंद फिर से पढ़ते हैं ये नेंद्रान भोनत्रयस बिलसा ये नेंद्रान भोनत्रयस बिलसा के यूरहा रांगदान के यूरहा रांगदान भाष्वन मौलि मनिप्रभा प्रविशरोत आधाता इसके साथ है ने भाष्वन मौलि मनिप्रभा प्रविशरोत तुंगोत मांगान नतान तुंगोत मांगान नतान वे शाम पाद पयोरुहे समुनिया चक्रुहू प्रकामं सदा चक्रुहू प्रकामं सदा बन्दे पंचतयम तमद्य निगदन नाचारम भर्षितम बोलो बन्दे पंचतयम तमद्य निगदन नाचारम भर्षितम येन बिलसत के उर हार अंगदन जिनके द्वारा बिलसत सोफाय मान के उर मुकोट हार अंगद यानि अन्या भुशनों से सहीद बास्वन मौली मनी प्रभा प्रविशरो तंगो तमांगान अर्थाद भास्वन जैदिप्रमान मौली यानि मुक्टों के मनी की प्रभा के विश्तार से जिनका उत्तमंग अर्थाद उचा उठावाय मस्तक जिनका ऐसे मस्तक उचे उठे वे मस्तक सहीद भूनत रयस्ट है ना उपर से लेंगे भूनत रयस्ट है तीन लोग के इंदरान इंदरों को क्या किया है मुनियह नीचे से हैं ना मुनियह मुनिगन क्या किये प्रकामम अच्छी तरह से स्वेसां पाद पयो रहे सुनतां अपने चरन कमलों में नतां नमरी भूत चक्रू यानी किये थे अद मैं तम उस पंच तयम अभर्च तम आचारम निगदन बन दे मैं उन पांच प्रकार के आचारों का निगदन कतन करता हूँ उनको नमशकार करता हूँ पुरा एक फिर कल तो बताई दिया थे फिर से बतादेने जिनके द्वारा सोभाई मान हार और अभुषनों से सहीद चमकते वे मुक्तों की मनियों की प्रभा के बिस्तार से उचा उठा हूआ मस्तख है जिनका ऐसे तीन लोकों के इंद्रों को मुनी जन हमेशा अच्छी त पूजनी चरित्र के आचार का कथन करते हूए बंदना करता हूँ ठीक है आगे slider शाधी तद्वया विकलता कालों पदा प्रilingual जुए अ॑ ऍद्रशेएं अग्रों कान्य प्रहा इंद्र कैस्ट ए श्व्धिंड़ा विकलता कालों पदा प्र Fields रिंद्र Sanders श्वाचार्या धन्पन्वगो बह मेते सह जट्श्ची स्वाचारियाद्यन पन्न चेतस्टधा ब्याहितम स्वाचारियाद्यन पन्न वो बहुमतिष्चेतस्तधा ब्याहितम स्रीमज ज्याति कुलेंदुना भगवताँ तिर्था स्कर्तां जशा ग्यानाचार महंतिधा पनिपता बोलो ज्यानाचार महंतिधा पनिपता ज्दूते कर्मना बोलो अर्था बेंजन तद्धिया अर्थ की अविकलता बेंजन की अविकलता और अर्थ बेंजन तद्वय की अविकलता दोनों की शुद्धी अर्थ बेंजन और तद्वय की सुद्धी ठीक है? काल काल की सुद्धी उपधा उपधान है न है? और फिर प्रस्रया अर्थात प्रस्त्रेकात यहां पर लिया है बिने अपने आचारादी का नाम नहीं चिपाना जिसको अनीन नहीं बोलते हैं और बहुमती अर्थात बहुमान इती चा इती चा यानी और इती इस प्रकार अश्टेदा आठ प्रकार से स्रीमत ग्याति कुल इंदना ग्याति कुल के चंद्रमा के समान स्रीमत अर्थात जो स्रीमान है केवल ग्यानादी से सुसुभित है ग्याति कुल के जो चंद्रमा के समान है और कैसे हैं भगवता तीर्थर्स करता अंजसा भगवता भगवान कोन है ग्यातिकुल के चंद्रमाग भगवान महाबीच जो कैसे तीर्थष से करता तीर करता है और उन्होंने अंजसाईसपस्ट रूप से दिला हिरतम कहा है किसको कहा है? ये ज्यानाचार कोłos है तो उनके द्वारा कहे गए ग्यानाचारम ग्यानाचार को कर्मनाम उद्धू दिये कर्मों के बिनाश के लिए अहाम तृधा पनिपतामी मैं तीन प्रकार से अर्थान मरमचन काई से प्रणाम करता हूँ अर्थात अर्थ की सुद्धी वेंजन की सुद्धी तदुबई की सुद्धी काल की सुद्धी उबधान बिनय और आचारादी का अनिन्नों तता बहुमान इस प्रकार भगवान ग्याती कुल के चंद्रमा तीर्थ के करता भगवान महाबीर के द्वारा जिसे इस पस्ट रू ग्याती कुल गया आवेजर के नं तís कह लुठी कुल हिन्शन से चतरि ग्यानाचार । ए र ज्याना चार, ज्यानका ज्यान संबनदी आचार दियानाचार, दसनाचार, तपाचार, चारिताचार विर्याचार है, तो यह ज्यानाचार की चार्चार और दसनाचार. ब्यावृति सनद्धता, बातसल्यम विचिकित्चनादु परतिम, धर्मो पब्रिंहक्रियाँ, सक्त्याशासन दीपनम हित्पताद, ब्रष्टस संस्थापनम, बंदे दर्षन गोचरम सुचरितम, मुर्चनान मनादराद, बोलाएं, ब्यावृति सन्द्धता, बातसल्यम विचिकित्चनादु परतिम, धर्मो पब्रिंहक्रियाँ, सक्त्याशासन दीपनम हित्पताद, ब्रष्टस संस्थापनम, बंदे दर्षन गोचरम सुचरितम, मुर्चनान मनादराद, कि इस थाउनक Pikachu के श्टाएं, सम्मेख जर्षन का शुछनाना, बुषुध तया पालन करना जर्षना risk? तो पहला ऑंग है संका, यानि निश्चन कित होनाem, संका शाइए, द्रिष्टी विमोह, द्रिष्टी में मूरता आना, यानि अमूर द्रिष्टी रिना, द्रिष्टी के विमोह से रही, कांख्षन विधी व्यावरित्ती, कांख्षन यानि आकांख्षा से रही, अर्थात निशकांख्षोना, संका, दर्सन मूरता और आकांख्षा की विधी स बाथ सल्यक विचिक साना विचिकित्सा उपरती यानि दूर जूप्शा से दूर होना निर्विचिकित्सा धर्मो पब्रिंग क्रियाम धर्म का को उपब्रिंग यानि बढ़ाने की क्रिया करना उपब्रिंग नंग और दूसरों के दोष छुपाना यानि उपगुहन नंग सक्त्या सासन दीपनम, सक्ति के अनुसार, सासन दीपन, सासन को दीपन, यानि उद्योत करना, पहलाना, ये क्या हुआ है? प्रभावना, फिर हित्पतात, भस्तत से संस्थापनम, हित्पत से, मोक्षमार्क से भस्त होने वाले को संस्थापित करना, यानि स्थिर करना, ठीक है ये सब बातसल तो पहले आई गया है इस प्रकार दर्सन गोचनम दर्सन से सम्मंधित यानि सम्मेक दर्सन के बिशेभूत जो सुचरितम है यानि सुचरितम यानि सेष्ट आचार की आदरात आदर करते हुए मुर्धना नमन मुर्धना नमन नादरा था ना मुर्धना सिर जुका कर नमशकार करते हुए बंदे में बंदना करता हूँ किसकी बजला करता हूँ? संका रही दृष्टी के मिमोहन रही दृष्ट कांख्षा की बिधी से रही बासल सहीद बिची कितना से रही यानि रिविजी कितसा सहीद धर्म की उपब्रिंगां क्रिया से युक्त सक्ते के अनुसार प्रभावना में तत पर अहित्पत से भष्ट जीवों को इस्थिर करते वे इस्थितिक करन से युक्त दर्सन से संबन दर्सन के विचम्मेक दर्सन के विशेभूत चरित क्यों मैं आदर पूरवक सिर्थ जुका कर नमस्कार कर बंदना करता हूँ अठंगा गए चलिए अब आई बात किसकी तपाचार की तपाचार क्या है एकांते सैनो पवेशनकृति एकांते सैनो पवेशनकृति एकांते सैनो पवेशनकृति संतापनम तानवं संतापनम तानवं संक्या बृत्ति निवन्धना मनसंअ संक्या बृत्ति निवन्धना मनसंअ विश्वान मर्धो धरम जागम चेंद्रिय दंतिनो मदेता जागम चेंद्रिय दंतिनो मदेता स्वादोर सस्यानिशं स्वादोर सस्यानिशं स्वादोर सस्यानिशं सोधा पायमहं स्थुवे शिवगती सोधा पायमहं स्थुवे शिवगती स्वादोर स्थुवे शिवगती जागम चेंद्रिय दंतिनो मदेशं स्थुवे शिवगती तब निर्दोस वारा प्रकार के तब काचनर करना तब आचार कराता है और तब दो तरह के हैं बाहे और अभेंतर बाहे तब छे प्रकार के अंसन होनोदर ब्युक्सायासन ये छे प्रकार के जो बाहे तब है इनका अपनी सक्ति को छिपाए बिना आचरन करना ये क्या है सक्ति के नुरूप तब करना ये क्या करना तब आचा है तो यहां कह रहे हैं सबसे पहले एक आंते सेनो पवेशन कृती एक आंते एक आंत में सेन करना उपवेशन कृती यानि बैठना आदी क्रियाएं करना यह क्या हो गया? बिविक्त सेयासन ठीक है? एक आंत इस्थान में बैठना ध्यान लगाना सेन करना यह क्या है? संतापनम तानवं तनू का इकले समगे शंख्या बृत्ति निवंधनाम अनसनम अनसनम यानि भोजन में शंख्या की बृत्ति का निवंधन करना यानि बृत्ति की परीशंख्या करना पहले क्या है बृत्ति संख्या बृत्ति निवंधना तो अर्थात शंख्या बृत्ति निवंधना अपनी बृत्त की संख्या का निबंधन करना अर्थात हमारी जो आहार चरिया है उसकी बृत्ती की चरिया का निबंधन करना अर्थात आहार के समय आहार संबंधी नियम लेना बृत्ती की संख्या करना ठीक है फिर क्या है अंसनम उपवास करना ठीक है बिश्वानम जीततेवे, दबातेवे स्वादो रसस्य अनिशम सोधा स्वादो छे प्रकार के जो सोधा रसस्य छे प्रकार के रसों का अनिशम निरंतर स्वादो त्यागम स्वाद का त्याग करना रस परी त्याग है तो क्या हो गया छे प्रकार के रसों का त्याग करना कैसे त्याग करना जो स्वाद है उस स्वा क्या करते वें? इंद्री के दर्प को कम करते वें, इंद्री के मद को कर्प करते वें, छे प्रकार के रसों का त्याग करना, ये क्या है? छे प्रकार के रसों का त्याग करना? ये इच्छे है, ऐसे रस पाँच है, रसी साथ है, रसी करने वाले क्या करते हैं, हारी को ऐसे सडरस कहलाता है, सडरस भोजन में, मधुर रस में लवन रस को अलग कर देते हैं, यद पी रस के हिसाब से लवन और मधुर एक ही है, तो है ना, घी, दूद, तेल, दही, नमाख शक्र, नमाख गुल, मीठा सब है, ये सडरस, तो आपने अगर वाइल्ड लिया है, और नमाख नहीं ले रहे हैं, तो आपके सडरस का अपने आप त्याग हो गया, शटरस का तया कि वल वाइल डीजे तफ होता है ना तफ का तफ होता है और सेहत की सेहत समगते उबला ठीक है और ठीक है जब तक ठीक है जब हो गातलेंगे यह तो बहुत चलिए स्वाद तो लेना है नीचे यहाँ ऐसा नहीं है रसस्यत आगम ठीक है अनिशाम रसस्यत आगो क्यों? इंद्री दंतिनो मदेहता स्वाद मत लोना देखो एक बात है आप बिना कुछ लिये भी ले रहे हो और उसमें रस ले रहे हो तो इंद्री जह नहीं है स्वाद लेने पर स्वाद मिलता है खाने से स्वाद नहीं आता है चटकारे ले लेके खाओ तो नीरस में भी रस आजाएगा क्यों लेना स्वाद? स्वाद को जीतना है स्वाध लेना नहीं ये गड़ा भरना है मूँ बना के नहीं खाना चाहिए रुची से खाने का मतलब ये है पर रस लेके मत खाओ समझ गए है चलो हाँ चलिए आगे हाँ मैं सुना इनी पड़ा स्वाध द्धाया सुब करमना चुतवत स्वाध द्धाया सुब करमना चुतवत संप्रत्य वस्थापनम ध्यानं व्याप्रति रामया विनि गुरो ध्यानं व्याप्रति रामया विनि गुरो ध्यानं व्याप्रति रामया विनि गुरो ब्रधे चे बाले यतो कायोत सर्जन सत्क्रिया विनित कायोत सर्जन सत्क्रिया विनित कायोत सर्जन सत्क्रिया विनित ते वं तपा सर्विधं ते वं तपा सर्विधं वं बंदेiga वं तपासर्रियं वं दे भैंतर मंतर अंग बनवाबत वं दे भैंतरमंतर अंग बनवत बिद्वेशि विद्धन सनम गुरू बिद्वेशि विद्धन सनम गुरू शे प्रकार क्या भ्हेंतरता स्वाध्याया पहला क्या है? दूसरा सुबकर्मनस्चुदवता संप्रत्यवस्थापनम सुबकर्म से चुदवता अर्थाद चुत हुए अपने आपको संप्रत्य वस्थापनम संप्रत्य यानि सम्यक्वकार से प्रत्य वस्थापनम पुनास्थापित करना यानि प्राश्चित क्या हो गया, प्राइशे, फिर ध्यानम ध्यान, फिर व्याप्रति आमयाविनी गुरो व्रद्धे बाले चा यताओ, आमयावनी आमयावनी आमय बोलते रोग को, तो रोग गरशत गुरु के व्रद्ध के बाल मुनियों की व्याप्रति करना अर्थात सेवा सुस्थूसा करना ये क्या हुआ, वैया व्रित्ति, फिर क्या है, कायो सर्जन सत्क्रिया अर्थात कायो सर्गन की क्रिया कायो सर्ग फिर बिनय बिनय इति एवं इति एवं इस प्रकार से अभ्यांतर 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 फिर्कार को हम नमसकार करते हैं दो यहां तपव कौन से रूप में है? यह तप की कौन से बिवक्ती है क्यों बनी दुथिया तो तप यहां दुथिया क्यों रखा किस अर्थ में दुथिया आई पुरा टेस्ट भी होना चाहिए क्यों क्यों बोलना चाहिए शिज़े बंदे है इसलिए तोड़ा तोड़ा पूछ भी लिनाची गाली ठीक चल रहे कि नहीं ठीक है चलिए हां ले निवाला निकालो मेरे पास नहीं है पढ़ो बढ़ो पढ़ो पढ़ो तीनों का पढ़ो जिनमत संका परमत संसा विष्यों की भी चाह नहीं सैधर मी में वसलता हो सादु संत से डाह नहीं जिन सासन को करो उजागर पत्चित को पत पर लाना नमुदर्सना चान नम्रह उबगूहन में रशाना नीमों से चरिया को बांदे अनसन उनो धर करना इंदी गजमत मत बनेना रशवर जन बहुतर करना सैनासन एकांत जहां हो और तपाना निजतन को पाए हे तुशिव केचह तप इनकी तुत में रखता मन को करे ध्यान स्वाद्धाए बिने भी तनुत सर्ग भी सदा करे ब्रद रुग नलग गुरुयतियों के निततन मन की व्यता हरे दोस लगे तो तुरंद डंडले बने सुद्ध सबहे प्यारे कसाई रूप के हनक बीतरी इने नमुबुद उरधारे बहुत सुन्द है चलिए